पहुत पॉरा उसमें रावन के आदेश पर एक सुर्ण हिरण का रूप धारण कर दिया और फिर वो रान की कुटिया के सामने जाकर घास जर्मे लगा सीता पड़कुटी से सहजी बाहराई को उनका ध्यान उस सुर्ण ब्रग पर दिया आज तक उन्होंने ऐसा कर अभी नहीं देखा था एक संपून सोने का उप्रग सामने एक घास हाना था उसकी संपून संदर्था संपून आभा सुर्ण के प्रकाश के समान अलोगित हो गई थी इसके पानी दा में तो सीता को देख रहे थे उस हिरण से आकरशित होकर सीता ने राम से कहा कुछ भी करो लेकिन ये सोने का हिरण मुझे लाकर दे दो नास अगर मुझे वस्त बनाने के लिए इस हिरण की खाल मिल गई तो कितना अच्छा होगा न और तब सीता उस सुर्ण करने लगी कुछ भी करिए और मुझे ये सुर्ण ब्रग लाकर दीजिए राम सीता से कहा अरे पगली ऐसा हिरण नहीं होता भी है क्या मुझे ऐसा लगता है कि ये हिरण के पेश में मायवी लाक्षा से लग लेकिन सीता कुछ सुनना नहीं चाती थी वो अपनी जिद पर अ पर दो दोड़ो दोड़ो मुझे बचाओ ये आवाज जंडर में निखुने लगी सीता में ये आवाज सुनी और वो बहुत अपरा गई नहीं दगा कि मेरे श्राम किसी संग्ट में है किसी दियो उन्होंनी लक्षमार से कहा कि तुम तुरंक जंडर में जाओ श्राम को कुछ हो गया है भया भया तुम ऐसे क्यों पढ़े हो जाओ जाओ चब्धी जाओ और श्राम के मदद करो इतना सिते ही लश्राम शांत रहे और सीदा से बुले मादे आप दुया की चिता पद करिये ये आवाज राम की एही नहीं ये आवाज जरूर उस्मायवी रक्षस की होगी इस धर्दी की कोई बी शक्त निए जिर राम का कुछ बिवाड है सकती आप उनकी चिता ना करें और विश्राम करें मैं उनका छोटा भाई हूँ अगर वो किसी संकट में होते तो क्या मैं शांद बैठा रहे था लक्षमन के ऐसे शब सुनते ही सीता होगी थोगी सीता ने लक्षमन से कहा जो बड़े भया के संकट में होने पर उनकी मदब ना कर सके वो कैसा चुना भाई है अले वो तो बड़ा पाती है लक्षमन को इन शब्दों से आधार पहुंचा उन्होंने कहा मैं राम की मदद करने के लिए जाता हूँ उन्होंने बड़ गोटी के बाहर अपने बार से एक रेखा खीज़ी और सीता से कहा मादे मैं राम की मदद की लिए जा रहा हूँ पर मेरा आप से एका रोज है कि चाहे जो हो जाए आप इस रेखा को पाद ना दरे सीता ने लक्षमान का पेड़ा बान लिया और फिर लक्षमान फिराम को तूनने के लिए जंगल की ओचर दिया लक्षमान जंगल में इधान उफर दोड़ रहे थे कि इतने बही ही उमने सामने से आते रहे राम को देखा लक्षमान ने बहीत से बुशा भीया क्या वो सौनबर्द मिल गया राम ने कहा अरे कैसा सौनबर्द वो तो यक मायवी राक्षस था मैंने उसे मार डाना लेकिन तुम मुझे ये बताओ कि तुम सीता को अकिने दाच परता लाए हो लक्षमान ने राम को साली बात बताई इस पर राम ने कहा अरे लक्षमान ये तुमने क्या कर दिया तुम से बहुत बड़ी भूल हो गई है तुम बड़ी कुछ भी होता पर सीता को अकेरा महीं चोड़ना था ये जंगल क्रूर राक्षसों और दानों से भरावा है हमारे सिवाए सीता के साथ कोई दी तो नहीं है ऐसी दर्शा में यदि किसी राक्षस ने ये किसी क्रूर प्राणी ने उसे कश्च दिया तो चलो लक्षमान चलो हमें तुरंद आशन तो खुशना होगा दोनों आशन में आते हैं तुर्भा किसे राम की आशन का सही निकली सीता आशन में नहीं थी लक्षमान जब राम को पूनने के लिए वन में गहे तक कि जाड़ियों के पीछे जिपावारावन साथू का रूप लेकर पतार आया साथानी पूर्वत पूर्वत की के द्वार पर पहुंचा आश्रम के पास आया यहां महां देकर को कड़ा खावार में भिक्षा मांगे लगा माई भिक्षा दे माई भिक्षा दे सीवा भिक्षा देने के लिए बाहर आई इतने में ही उसे लख्षन की बाद या लगई मांके कुछ भी हो जाए पर आप इस रिखा को पार ना दरें वो तुरंक पीछे हड़ गई और दूर से ही गिछ्षा देने लगी यह देखते के लगी भूगा और दीखा से बोला भिक्षा देने का ये बाहर सा करिका है माई भिक्षा देनी है तो ठीक से आगया कर दो वरना मैं बिना भिक्षा दिये ही चला जाओंगा पर एक बात याद रखना ऐसा कर तुम पाप गिर्हा की बंजाओगी तुमारा कर्यान कभी रह यह रावन साथे के पेश खोड़कर अपने असले में आ दिया एक चट्के में उसने सीता का हाँ पकड़ा और उपने कंधे पर रोने उठा दिया और आकाश मार उसे लंका की और जाने लगा अब सीता रोने लगी अपने शीराम को जोर जोर से पकारने लगी रावन को अब बहुत आनंदा रहा था जब सीता राम को पकार रहे थी तो रावन जोर जोर से हस्ता हुआ बोला इस तरह क्यों चिला रही हो सीते अब इसका कोई पार्दा नहीं है सारे देवता मेरे दा से दास साक्षार किलाश पती शंकर का मुझे आशिरवार है मेरे प्रशंड शक्ति से वो राम? अरे वो राम? मेरा कुछ निये बिगार सकता रावन को अपनी शक्ति का अधिकर भूने लगा इतने में चटायू रावन का एक विशान पख्षी सीजा को बचाने के लिए रावन के विमान को नकर्माने लगा चटायू अपनी चोसे रग को सोड़ना चाहता था रावन दोही भूगया उसने अपनी दर्वा से एक दिवाद एक चटायू पर प्रहाद किया और विचाने जटायू का एक अंकड गया घायर होकर वो जमीन पर गिर पड़ा विचारा जटायू उसे इस बार चब बहुत दुख्वा कि वो स्कीता को बचाना पाया इधर रावन सीता को आखा आशमार्व से लंका ले गया दूसी तरह राम और लक्षमन सीता को भूर दे भूर दे तक गए पर सीता का कहीं पता भी ना चला अब राम की अवस्ता एक छोड़े बच्चे दिसी हो गई और रुने लक्षमन से कहा अब मेरी सीता मुझे कभी नहीं मिलेगी ना क्यों लक्षमन तुम्ही बताओ मैं क्या करूँ लक्षमन ने राम की हालत देखकर राम से कहा श्री राम भाया इतना दुखी होने की ज़रूरत नहीं है हम अभी सीता को धोतर वापस रह सकते हैं पर दो राम को इससे संदोश नहीं मुझा था जंगर के सभी पशुपप्शी उनकी परणपुती के पास एकत्रीफ हो गए थे और सभी दक्षन दिशा की ओर दे गए थे इस लकार लक्षमन ने ये समझ दिया और राम से कहा ये प्राणी एक साथ दक्षन दिशा की ओर क्या दिख रहे हैं ने राम ने एक चंद बुदर देखा और पारण उठकर फड़े हो गए और लक्षमन से कहा कि हो सकता है कि कोई सीता को किसी दिशा की उले गया हो राम नक्षमन को साथ लेकर सीता को दूने के लिए उसे दिशा की दो निकल पड़े मादे में उन्होंने पेड़ पर लटकी हुई पुझाई खूलों की वियुनी देखी उसे देखकर राम ये उत्लम हावा बेश हो गए और बुरे है अले रक्षमन तरी ही तो मैंने ये फ अगे गई है निश्चिती को इसी दिशा में उन्ठा कर ले गया है चलते चलते माद में रग्त रजित जगाई उटा मिला इस पक्षी को देखकर राम ने सुचा की जरूर इस पक्षी में ही सीता को मारा है ऐसा पिशार कर राम ने हनुष पर पांच जढाया और जड़ायो करों शब्दों में शिराख से बुला एराम मेरी अवस्ता दुष्ट राम ने की लै तुभारी सीता को उन्हां कर वो आखाश मार्क से जा राता मैंने देखा तो मुझे बहुत दुख हुआ मैंने राम पर उबार किया पर उसने मेरे पंग काट दिये और वो सीता को लेकर दुख करने दिये आदे चर्ड़िये और फिर सीता की खोज करने के लिए आदे चलिए झाल